जिस समय इनका वारंट यहाँ से भेजा गया, वारंट तो फ्रेम्ड वारंट था, ऐसे चार्ज उसमें लगाए गए थे जो इन पर कोई मुकदमा मुकदमा नहीं चला था।
हम्म। हम्म।
जब ये अभिनव भारत में थे, यहाँ पर india में काम कर रहे थे, इंग्लैंड जाने के पहले जो भाषण दिए थे उनको शामिल कर लिया गया उस आरोपों में, क्योंकि यहाँ पर कोई खास काम उनका उन्होंने किया नहीं था ऐसा जिसमें पकड़े जाते। अच्छा खैर, तो वो सब वारंट बना करके वहाँ भेजा गया इनका रिपेट्रिएट कराने के लिए, इंग्लैंड से यहाँ रिपेट्रिएट हों। उसको अपोज किया सावरकर ने, उनका मुकदमा अगर है तो वहाँ सुना जाना चाहिए।
हम्म।
तो जब ये वारंट वहाँ पहुँचा तो उस समय ये फ्रांस में थे
अच्छा।
जी। तो फ्रांस से वो इंग्लैंड इसलिए गए कि ये टॉर्चर कर रहे थे उनके साथियों को india हाउस के। तो उन्होंने कहा अगर ऐसे मौके पर हम वहाँ नहीं जाएंगे, इनको फेस नहीं करेंगे तो उनका मोहभंग हो जाएगा, डिसइल्यूजन हो जाएंगे कि ये तो ऐसे ही नेता हैं।
हम्म।
तो तमाम लोगों के मना करने के बाद, उसमें श्याम कृष्ण वर्मा भी, श्याम जी कृष्ण वर्मा भी ने भी मना किया था कि अभी आप मत जाइए, आप कमांडर हैं, कमांडर को पीछे से काम करना चाहिए, उसको जीवित रहना ज़रूरी है उसका, और उसको बाहर आना ज़रूरी है सब।
हम्म।
लेकिन उनकी बात नहीं मान करके चले गए और जैसे ही वहाँ पहुँचे गिरफ्तार हो गए।
जी।
तो गिरफ्तारी के बाद मुकदमा चला रिपेट्रिएशन के लिए, इनको इंग्लैंड में कार्रवाई हो कि वहाँ का, अगर इंग्लैंड में कार्रवाई होती तो कोई ऐसी चीज़ थी ही नहीं उनके पास कि इनको इतना बड़ा दंड मिलता। इंग्लैंड में कार्रवाई रोकने के लिए पूरी bharat सरकार, उस समय की ब्रिटिश सरकार bharat की, और इंग्लैंड का जो india ऑफिस था, जो इंग्लैंड का जो इस्टेब्लिशमेंट था india को, india को गवर्न करने के लिए, पूरा उसने पूरी ताकत लगा दी।
हम्म।
उसमें जो काउंसिल थे उन्होंने बाद में वही गवर्नर जनरल बने यहाँ के, तभी इनको छोड़ा गया।
हम्म।
तो जानते थे कितना कमज़ोर केस था उनका। तो कन्विंस होने के बावजूद जजों को उन्होंने कन्वर्ट कर लिया अपनी ओर, उनका रिपेट्रिएशन हुआ। रिपेट्रिएशन ये उनकी इच्छा के बिल्कुल प्रति, मतलब उनकी, उनकी आशा के अनुरूप नहीं हुआ। सावरकर भले इंग्लैंड आ गए थे, फेस कर रहे थे, लेकिन उनको ये था कि हम बहुत होगा, दो साल चार साल की सज़ा होगी और क्या होगा, एक मैक्सिमम जो उन्होंने अपराध वहाँ किए थे। तो लेकिन उनकी इच्छा के विपरीत उनका रिपेट्रिएशन हो गया। रिपेट्रिएशन जब हो गया तो हथकड़ी डाल करके उनको जहाज में चढ़ाया गया। इतना डरे हुए थे लोग उनसे। फ्रांस में जो फ्रांस का एक बंदरगाह है मार्सेई, वहाँ पर रुका, वो रुकना ही पड़ता वहाँ। तो सुबह उठ हुई तो उन्होंने जो है कहा कि हमको जाना है वॉशरूम। तो दो लोग साथ गए, उन्होंने वॉशरूम बंद किया अंदर से। उसके बाद जो है अपना कपड़ा जो गाउन पहने उसको उस पर डाल दिया, जिससे शीशा लगा हुआ जिसे देखने के लिए। तो उसके बाद जो है खिड़की जो थी कूद की खिड़की पे अपना सर झुकाया, सर निकाला और फिर कूद गए, तैरते हुए बाहर आ गए। उन लोगों ने बोट उतारी नीचे और फिर पीछा किया इनका। तो जब ये पहुंच गए, लैंड पर पहुंच गए और उसके आगे बढ़े, भागे वहाँ से, सड़क भी मिल गई, तब इनको एक कांस्टेबल मिला, उससे कहा हमको मजिस्ट्रेट के पास ले चलो।
हम्म।
तब तक ये लोग उनको पीछे से आ गए, उनको जो खदेड़ रहे थे, बेटे बेटे हाँ चोर चोर कहते हुए, ठीक, चोर है चोर है, पकड़ो पकड़ो उसको।
चोर चोर कहते हुए। चोर चोर कहते हुए जी।
तो वो बेचारा जो कांस्टेबल था उसको क्या मालूम कि क्या कानून होता है क्या नहीं, उन्होंने पकड़ने में मदद की उनकी, पकड़ लिया, लेके गए वो। तो बाद में वो मुकदमा चला, वहाँ पर इनके से कई फॉलोअर्स थे फ्रांस में।
हम्म।
तो जब वो मामला इंटरनेशनल कोर्ट में गया तो इंटरनेशनल कोर्ट में ठीक से फ्रांस ने परस्यू नहीं किया।
हम्म। हम्म।
कारण ये था कि जर्मनी बहुत आर्मामेंट हो रहा था, जर्मनी बहुत एग्रेसिव बन रहा था, आशंका थी कि फर्स्ट वर्ल्ड वार होगा।
वर्ल्ड वार स्टार्ट होगा।
हाँ, मतलब फर्स्ट वार मतलब इंग्लैंड यूरोप में स्टार्ट हो जाएगा वार, जर्मनी दबाएगा, तो फ्रांस और इंग्लैंड को एक होना ही था।
हम्म।
इस प्रॉस्पेक्ट को ध्यान में रखते हुए वहाँ की सरकार ने ठीक से परस्यू नहीं किया। इसके बावजूद, परस्यू न होने के बावजूद इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने जो आदेश दिया टेक्निकल ग्राउंड पर इंग्लैंड के फेवर में दिया।
जी।
सब्सटेंशियली उन्होंने कहा कि सॉवरेनिटी के खिलाफ हुआ है, फ्रांस की सॉवरेनिटी के खिलाफ हुआ है, नियम के अनुसार नहीं हुआ। लेकिन चूंकि उस कांस्टेबल ने विरोध नहीं किया इसलिए टेक्निकली सही हो गया।
जी।
तो चूंकि ये डिसीजन चला गया, मतलब उनके फ्रांस के अगेंस्ट चला गया, इतना अपरोर हुआ फ्रांस में, सावरकर इतना लोकप्रिय थे उस समय फ्रांस में कि उनके प्रधानमंत्री को तीन दिन के भीतर रिजाइन करना पड़ा। फ्रांस के प्रधानमंत्री को, उनका नाम वाम दिया हुआ है इसमें, डिटेल में दिया हुआ है। और उसको पूरी घटना जो है इंटरनेशनलाइज हो गई और india का जो कॉज है इंडिपेंडेंस का वो भी इंटरनेशनलाइज हुआ। पहली बार सावरकर के वो मुकदमे से इंटरनेशनल कोर्ट में ये पूरे वर्ल्ड में टॉकिंग पॉइंट बन गया।